नमस्कार PPNewsx 24 में आपका स्वागत है। कोरोना वायरस के संक्रमण की महामारी से बचने के लिए सेवराई तहसील क्षेत्र के विदेशों व दूसरे राज्यों से आए लोगों को चिन्हित कर स्वास्थ्य परीक्षण कराने के लिए मंगलवार को उपजिलाधिकारी विक्रम सिंह ने गहमर थाना प्रभारी निरीक्षक विमल कुमार मिश्रा और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भदौरा के स्वास्थ्य टीम के साथ क्षेत्र के गाँव में पहुंचकर लोगों का स्वास्थ्य परीक्षण करने के पश्चात घरों में सुरक्षित रहने का अपील किया। कोरोना वायरस की जंग को जीतने के लिए मंगलवार के सुबह से उप जिलाधिकारी विक्रम सिंह अपनी पूरी टीम के साथ इस जंग में कूद पड़े और क्षेत्र के बारह बसका सहित दर्जनों गांवों में दूसरे राज्यों व विदेशों से आए दर्जनों लोगों का प्राथमिक जांच कराकर लोगों से दूरी बनाते हुए एकांत में रहने की सलाह दिया। इस संदर्भ में उप जिलाधिकारी विक्रम सिंह ने बताया कि अब तक तहसील क्षेत्र में कुल तेरह लोगों को दूसरे राज्यों से आने की सूचना मिलने के बाद उनका स्वास्थ्य परीक्षण किया गया है। अब तक तहसील क्षेत्र में कोई भी संक्रमित व्यक्ति नहीं मिला है। दूसरे राज्यों से आए लोगों के स्वास्थ्य परीक्षण के बाद लोगों से दूरी बनाकर एकांत में रहने की सलाह देते हुए उन्हें परिवार के सदस्यों से भी दूर रहने की बात कही जा रही है। उप जिलाधिकारी विक्रम सिंह ने लोगों को यह घर घर जाकर बतलाने का भी काम कर रहे हैं कि कोरोना वायरस जैसे संक्रमित बीमारी से डरने की आवश्यकता नहीं है, आपको केवल उसमें संयम बरतने की आवश्यकता है और एक दूसरे से दूरी बनाकर आप इस संक्रमित बीमारी को मात देने में सफलता हासिल कर सकते हैं। उन्होंने लोगों को यह आश्वासन देते हुए कहा कि कोई भी परेशानी होने पर आप नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र को सूचित करें और आवश्यकता हुई तो उन्हें आप लोगों को जिला मुख्यालय व उससे भी अधिक सुविधा मुहैया कराने के लिए उपलब्ध रहेंगे। स्वास्थ्य टीम और एसडीएम ने क्या बताया, आइए सुने।
डॉक्टर साहब आज आप यहाँ पर आए हैं मतलब क्या मामला है?
जी, ये मुंबई से आए हैं। इनको अभी तक कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन इनकी हिस्ट्री है मुंबई से आने की, इसलिए हम लोग इनको काउंसलिंग करने के लिए आए थे।
अब तक कितने क्षेत्र में आप मरीजों का इस तरह का चेकअप किए हैं?
अभी हम लोगों ने मगर खाई होके आए हैं बसुका में यहाँ कर रहे हैं। मगर खाई में दो दो लोग का हुआ है।
इस तहसील तहसील में कुल कितने मरीज इस तरह के लोग आए हैं जो बाहर से अब तक? चिन्हित कितने किए गए हैं?
तेरह अभी तक चिन्हित हुए हैं।
तेरह का आप लोगों ने चेकअप कर लिया है।
जी।
एडवाइजरी जारी किया गया है मुख्यमंत्री के यहाँ से कि जो महानगरों से आए हैं उनको चिन्हित करके सेपरेट किया जाए। इसमें आपके सेवराई तहसील में कितने इस तरह के लोग आए हैं कितने लोगों को चिन्हित किया गया है?
अभी तक तेरह व्यक्तियों के बाहर से आने की सूचना मिली है और अभी लगातार इसकी जांच की जा रही है। जो भी लोग सूचित होते हैं कि बाहर से आए हैं, उनको डॉक्टर की टीम के साथ उनका जांच किया जा रहा है। अभी तक फिलहाल संक्रमित कोई मामला नहीं पाया गया है, लेकिन प्रिकॉशन के तौर पर सभी को यह सलाह दी जा रही कि वो एकांतवास में रहें, जिससे कि कम से कम संक्रमण हो और सावधानी।
इसकी क्या इसकी क्या व्यवस्था की गई है सर? ये वैसे आए हुए लोगों के लिए मतलब प्रतिदिन चेकअप वगैरह क्या निगरानी वगैरह कुछ व्यवस्था है क्या?
नहीं, अभी अस्पताल स्तर पर ऐसी कोई सुविधा नहीं है, लेकिन यह सभी लोगों को यह सलाह दी गई कि अपने घर पर ही रहें और एकांत में रहें। अगर उन्हें कोई दिक्कत होती है तो वो संपर्क करें तहसील अथवा डॉक्टर से, तो उनकी व्यवस्था कराई जाएगी और जरूरत पड़ने पर उनको जिला मुख्यालय पर जांच के लिए भेजा जाएगा।
पीपी न्यूज़ से जुड़ने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।